हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे OPPO A15 के हैंगिंग प्रॉब्लम सॉल्यूशन के बारे में। मुझे 100% गारंटी है कि आप लोग को इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही होगी, इसलिए आप लोगों ने इस वीडियो पे क्लिक किया रहेगा, क्योंकि इस टाइप की प्रॉब्लम आमतौर पे कभी ना कभी आते रहती है, ज़्यादा तो नहीं आती बट कभी कभार आते रहती है। तो इस टाइप की प्रॉब्लम मैं आप लोग को 100% सॉल्व करके बताने वाला हूँ और मैं आप लोग को ये भी 100% गारंटी देता हूँ कि आप लोग की वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। रीज़न क्या है, मैं आप लोगों को जो तरीका बताने वाला हूँ डिफ़ॉल्ट तरीका बताने वाला फ़ोन में आप लोगों को देखने को मिलेगा, अलग से आप लोगों को कोई भी थर्ड पार्टी ऐप्स वगैरह इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। सो गाइस देखिए, मैं कुछ आप लोगों के साथ टिप्स भी शेयर करूंगा और कुछ ट्रिक्स भी शेयर करूंगा जिससे आप लोग यह प्रॉब्लम को एकदम 100% ख़त्म यहाँ पे कर पाएंगे। सबसे पहले क्या करिए, आप लोग के फ़ोन में अगर अपडेट आया होगा सिंपली अपडेट कर लीजिएगा, क्योंकि सिक्योरिटी पैच लेवल के जब अपडेट आते हैं तो आप लोग अपडेट उसको ज़रूर से कर लीजिएगा। काफ़ी लोग क्या करते हैं ना कि सोचते यार स्किप कर देता हूँ, कोई मतलब नहीं है अपडेट करना वगैरह, वर्जन का अपडेट आया नहीं तो फिर क्या ही करूँ मैं अपडेट करके। बट ये थिंकिंग गलत गलत है। आप लोग अपडेट ज़रूर करें अपने फ़ोन को, क्योंकि अपडेट करने के बाद क्या होता है, काफ़ी चीज़ें इंप्रूव की जाती है, काफ़ी बग्स वगैरह फिक्स किए जाते हैं और स्टेबिलिटी को इंक्रीज़ किया जाता है। तो ये सब चीज़ें आप लोग देख लीजिएगा और अपडेट जब भी आता है आप लोग अपने फ़ोन को अपडेट हमेशा करते रहिएगा। और आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस क्या रहेगा कि जैसे आप लोग अपने फ़ोन में इंटरनेट ऑन करते हैं तो आप लोग के फ़ोन में ऑटोमेटिक आप लोग का फ़ोन हैंग होने लगता है। तो ये क्यों होता है, रीज़न क्या है, क्योंकि आप लोग अगर देखेंगे तो आप लोग अगर प्ले स्टोर है आप लोग के फ़ोन में तो आप लोग के फ़ोन में ऑटोमेटिक ऐप्स वगैरह इंस्टॉल होने लगती होगी। इंस्टॉल नहीं मतलब अपडेट वगैरह होने लगती है, जिसकी वजह से आप लोग न चाहते हुए भी आप लोग के फ़ोन में ऑटोमेटिक ऐप वगैरह अपडेट होते रहती है, जिसकी वजह से आप लोग का फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हैंग करता है। तो आप लोग क्या करिए, प्ले स्टोर ओपन करिए, लेफ्ट साइड में थ्री लाइन पे क्लिक करिए, इसकी सेटिंग में आप लोग क्लिक कर दीजिएगा। माफ़ करना, ये सेटिंग में मैंने क्लिक किया। ऑटो अपडेट जो ऑप्शन आता है इसको डोंट ऑटो अपडेट्स कर दीजिएगा, जिसमें आप लोग के फ़ोन में ऑटोमेटिक ऐप्स वगैरह अपडेट नहीं होगी। जब आप लोग चाहेंगे तभी आप लोग के फ़ोन में ऐप्स वगैरह अपडेट होगी। यही सेटिंग आप लोग ऐप मार्केट में भी कर लीजिएगा। ऐप मार्केट में भी काफ़ी ऐप्स अपडेट होने लगती है ऑटोमेटिक, तो आप लोग इसकी भी सेटिंग में जाके ऑटो अपडेट को यहाँ पे डू नॉट ऑटो अपडेट्स कर दीजिएगा, ठीक है ना। हाँ, ये तो मैंने आप लोगों को बता दिया, मतलब अपने आप जो ऐप्स अपडेट होते रहती है इस टाइप से नहीं होगी। बट हाँ, आप लोग अपने फ़ोन में ऐप्स वगैरह भी अपडेट करती रहिएगा। काफ़ी काफ़ी बार क्या होता है कि आप लोग कुछ कुछ ऐप्स जो यूज़ करते हैं उसमें ऑप्टिमाइजेशन की काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती होगी, जिसकी वजह से आप लोग का फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हैंग करता होगा। तो अगर उस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो आप लोग क्या करिए, उस ऐप्स को आप लोग चेक कर लेना है कि अपडेट है या नहीं, लेटेस्ट वर्जन है या नहीं, आप लोग उसका अपडेट वगैरह करते रहिएगा।
जिसमें आप लोग को उस ऐप से भी रिलेटेड कोई भी हैंगिंग जैसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आप लोग अपने फ़ोन में स्टोरेज को है जितना हो सके उतना खाली रखिए। खाली रखने का मतलब है कि अगर जो भी फिजूल का डाटा रहता है आप लोग सिंपली उसको डिलीट कर देना है। स्टोरेज को थोड़ा कूल ही रखें, थोड़ा खाली रखिए। और हो सके तो आप लोग एसडी कार्ड यूज़ करते होगे तो ज़्यादा से ज़्यादा डाटा आप लोग एसडी कार्ड में रखिएगा, जिसकी वजह से स्टोरेज थोड़ा सा खाली रहे और आप लोग का स्टोरेज खाली रहने की वजह से आप लोग को हैंगिंग जैसी प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। और वायरस वगैरह आप लोग अपने फ़ोन में क्लीन वगैरह करते रहिएगा, ठीक है ना, जिससे रैम वगैरह बूस्ट हो, जिसमें आप लोग रैम वगैरह क्लियर रहेगी तो आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। एंड बैकग्राउंड में आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्या करिए, आप लोग अपने बैकग्राउंड को हमेशा क्लियर करते रहिएगा, जिसमें आप लोग के बैकग्राउंड में ज़्यादा से ज़्यादा ऐप्स रन ना करें, जिसकी वजह से आप लोग को हैंगिंग जैसी प्रॉब्लम न आए। सो गाइस, यही कुछ ट्रिक्स है जो कि आप लोग यूज़ कर सकते हैं। और आप लोग सेटिंग वगैरह क्लिक करके, एडिशनल सेटिंग में क्लिक करके एक बार अपने फ़ोन को जो है बैकअप एंड सेट पे क्लिक करके आप लोग अपने फ़ोन का जो है एक बार सेटिंग ओनली को रिसेट कर लीजिएगा। ओनली सेटिंग को रिसेट कर लीजिएगा तो अगर कुछ भी गलत एक्टिविटी रही होगी वो सब डिफ़ॉल्ट में चली जाएगी, जिसमें आप लोग को और भी कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी। मतलब हैंग तो छोड़िए, और भी आप लोग को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो ये कुछ है ऐसी ट्रिप्स ट्रिक्स जो कि आप लोग इनको यूज़ कर सकते हैं, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स जिससे आप लोग अपने फ़ोन को हैंग होने से बचा सकते हैं। एंड फिलहाल के लिए इतना ही। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.